सो दोस्तों, काफ़ी लंबे इंतज़ार के बाद झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी जेएसएससी की तरफ से फिर से रिक्वायरमेंट की बरसात स्टार्ट हो चुकी है। आपको बता दूं 2023 में स्टार्ट हो चुकी है सबसे पहली रिक्वायरमेंट। आप यहां देख सकते हो Jharkhand lab assistant competitive examination 2023 के लिए, जिसके तहत यदि आप इंटरेस्टेड हो तो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग जो ऑफिशियली Notification है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की मदद से जारी की जा चुकी है। विज्ञापन संख्या आप देख सकते हैं जीरो वन स्लैश दो हज़ार तेईस है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में न्यू रूल एंड रेगुलेशन के साथ झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 की जो रिक्वायरमेंट निकाली गई है उसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड करूँगा। क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन से कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यदि आप झारखंड छोड़ करके अदर किसी स्टेट से बिलोंग करते हो तो क्या आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो इसकी एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो एक स्लैश दो हज़ार तेईस है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2023, जिसका कोड आप यहाँ पर याद रखिएगा जे एल ए सी ई दो हज़ार तेईस। ये आपको पेमेंट करने के वक्त आपको काम आएगी। बाकी आप नीचे देख सकते हैं सारी टर्म एंड कंडीशन देखी हुई मिल जाएगी। चलिए सबसे पहले बात करते हैं, इस रिक्वायरमेंट में अप्लाई करना चाहते हो तो आपको सौ रुपये का पेमेंट करना होगा जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए। बाकी S C S T candidate, female candidate के लिए पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। इसके अलावा यदि आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो फ्री में अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा जो 2022 में यह रिक्वायरमेंट आई थी झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022, यदि आपने उस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप किया था तो आपको यहाँ पर कोई भी पेमेंट नहीं लगेगा, क्योंकि आप सभी को पता होगा 2022 में जितनी भी रिक्वायरमेंट आई थी सभी रिक्वायरमेंट आपकी रद्द हो चुकी थी। इस, इसी कारण से 2022 की जो प्रयोगशाला सहायक की रिक्वायरमेंट थी, यदि आपने उसमें फॉर्म फिलअप किया था तो आप अपनी पुरानी registration number, date of birth fill up करने के बाद फॉर्म को फिलअप कीजिएगा तो आपको यहाँ पर कोई भी पेमेंट नहीं लगेगी, फ्री में आप वहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी रिक्तियों का विवरण आप यहाँ पर देख सकते हो। सबसे पहले पदनाम, तीन पदनाम है जिस पर यह रिक्वायरमेंट निकाली गई है। सबसे पहले प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र में, प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र में, इसी के साथ प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान में। कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर सीट भी देखने को मिल जाएगी, इक्वल सीट है तीनों ही आपके यहाँ पर पोस्ट पर देख सकते हो। टोटल 230 यहाँ पर, 230 यहाँ पर एंड 230 यहाँ पर। टोटल बात करेंगे इस रिक्वायरमेंट में तो आपको 690 सीट्स मिल जाएंगी। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पर देख पाएंगे किसी भी रिक्वायरमेंट में तो जनरल के लिए 93 सीट्स है और इसी के साथ एसटी कैंडिडेट के लिए 60 सीट्स है, इसी के साथ एससी कैंडिडेट के लिए 23 और बीसी वन के लिए आपको 18 सीट मिल जाएंगे, बीसी टू के लिए 14, इसी के साथ ईडब्ल्यूएस के लिए 22 सीट्स आपको सभी रिक्वायरमेंट में देखने को मिल जाती है।
चलिए इसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सबसे पहले देख सकते हो तीनों ही पोस्ट के लिए आपको क्या पेमेंट मिलेगी। तो मैट्रिक्स लेवल आपकी सिक्स की पेमेंट मिलेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक की पेमेंट स्केल हो। इसके लिए आपकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या है वो आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे कि राज्य सरकार, केंद्र सरकार या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालय से भौतिक शास्त्र या फिर रसायन शास्त्र या फिर जीव विज्ञान में से किन्हीं दो विषयों में 50% अंकों के साथ यदि आपने ग्रेजुएशन की डिग्री ले रखी है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा यदि आप एससी कैंडिडेट, एससीटी कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पर 45% मार्क्स यदि आपने किसी दो सब्जेक्ट में ला रखा है तो आप इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा और भी आपको जानकारी यहाँ पर मिल जाती है, जिसमें आपको एक और टॉपिक में क्लियर कर दूँ कि यहाँ पर Notification में कहीं भी यह लिखा हुआ नहीं था कि आपको यहाँ पर टेंथ प्लस ट्वेल्थ जो है आपका झारखंड स्टेट से होना चाहिए। आपको यहाँ पर कोई भी Notification में लिखा हुआ नहीं मिलेगा। यानी यदि आप किसी अदर स्टेट से भी बिलोंग करते हो तो आप इस रिक्वायरमेंट के लिए फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। आपको यहाँ पर जनरल से इस फॉर्म को फिलअप करना होगा। तो उसके बारे में जानकारी अब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। न्यू नियमावली में यही चेंजेस भी करी गई है। बाकी खेलकूद कोटा से भी आपको यहाँ पर सीट्स अवेलेबल मिल जाएंगे, जिसकी जानकारी मिल जाती है आपको यहाँ पर। बात करते हैं एज के बारे में, तो सबसे पहले एज की क्राइटेरिया आप देख सकते हो तीनों ही पोस्ट के लिए जो आपकी न्यूनतम उम्र की सीमा गणना की जाएगी वह आपकी एक एक दो हज़ार तेईस तक करी जाएगी। बाकी आपको यह जो डेट है इस डेट तक आपकी न्यूनतम आयु 21 वर्ष हो जानी चाहिए, तब आप इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी अधिकतम एज आपकी एक आठ दो हज़ार उन्नीस तक कैलकुलेट करी जाएगी, यानी जो आपकी मैक्सिमम एज है 35 साल वो आपको एक आठ दो हज़ार उन्नीस तक हो जानी चाहिए। यहाँ पर आप देख पाएंगे कैटेगरी वाइज आपको छूट मिल जाएगी, जैसे कि जनरल के लिए आर्थिक रूप से कमजोर यानी ई डब्ल्यू एस के लिए 35 वर्ष, इसी के साथ अत्यंत पिछड़ा वर्ग बी सी वन और आपको यहाँ पर बी सी टू पुरुष कैंडिडेट के लिए सैंतीस वर्ष, महिला कैंडिडेट के लिए देख सकते हो अनारक्षित यानी जनरल, इसी के साथ E W S O B C candidate के लिए अड़तीस वर्ष यानी तीन वर्ष का एज रिलैक्सेशन मिलता है। बाकी S C S T candidate के लिए चालीस वर्ष तक के कैंडिडेट यहाँ पर इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट को स्क्रॉल डाउन करेंगे और भी जानकारी मिल जाएगी। तो सबसे पहले पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के बारे में जो डिटेल है वो आप यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। चलिए नीचे आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जैसे कि यदि आप कैटेगरी वाइज अप्लाई करते हो तो रेसिडेंट सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले देख सकते हो रेसिडेंट सर्टिफिकेट के बारे में, यदि आपका सर्टिफिकेट दो छः दो हज़ार सोलह के बाद का बना हुआ है एस डी ओ स्तर पर तो आप उस रेसिडेंट सर्टिफिकेट की मदद से अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा यदि आपका सर्टिफिकेट उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के बाद बना हुआ है सीओ यानी सर्कल ऑफिसर के मदद से, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो उस सर्टिफिकेट की मदद से। बाकी उससे पहले के बना हुआ सर्टिफिकेट आपका यहाँ पर वैलिड नहीं होगा, आपको फिर से न्यू बनाना होगा, उसके बारे में जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसी के अलावा जाति प्रमाण पत्र के बारे में भी जानकारी मिल जाएगी। यदि आपका सर्टिफिकेट पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद बना हुआ है अंचल अधिकारी यानी सीओ स्तर पर, तो आप उस सर्टिफिकेट की मदद से अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा इससे पहले बना हुआ सीओ स्तर का सर्टिफिकेट आपका यहाँ पर वैलिड नहीं होगा। बाकी उसके बारे में सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। चलिए बात करते हैं, इसके लिए इंटरेस्टेड हो, अप्लाई करना चाहते हो तो कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऑनलाइन डेट स्टार्ट हो जाएगी आपकी पाँच चार यानी पाँच अप्रैल 2023 से, एंड आप इसके लिए लास्ट अप्लाई कर पाएंगे चार पाँच दो हज़ार तेईस यानी चार मई 2023 तक। बाकी पेमेंट आप कर सकते हो छः मई 2023 तक। इसी के साथ फोटो सिग्नेचर अपलोड कर सकते हो आठ मई 2023 तक। इसके अलावा यदि कोई भी करेक्शन करना है तो करेक्शन करने का भी डेट आपको देखने को मिल जाएगा दस पाँच यानी दस मई 2023 से बारह मई 2023 के रात तक आप इसमें कोई भी टाइप के करेक्शन कर सकते हो। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ऑफिशियली जो डेट फिलहाल के लिए यही है, बट यह डेट आपकी एक्सटेंड भी हो सकती है, बढ़ भी सकती है। अगर आपका यहाँ पर डेट बढ़ता है तो आपको इस Notification वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। एक बार Notification को चेकआउट करने के साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप चेकआउट कर लीजिएगा, अगर आप इस वीडियो को इस Notification वाले डेट के बाद अगर आप वॉच करते हो उस कंडीशन में, तो आप यहाँ पर डेट के बारे में भी जानकारी मिल जाएगी। बाकी चलिए अब हम बात करते हैं परीक्षा का स्वरूप के बारे में। तो याद रखिएगा आपके यहाँ पर सीबीटी टेस्ट होंगे, कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगा ऑनलाइन बेसिस पर। तो आपको यहाँ पर कोई भी ऑफलाइन एग्जाम नहीं होगा, ऑनलाइन आपको यहाँ पर एग्जाम देना होगा। बाकी आपकी एक मुख्य परीक्षा होगी जिसमें आपके दो पेपर होंगे, वो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। मुख्य परीक्षा में देख सकते हो प्रत्येक जो आपके पेपर होंगे वो आपका तीन घंटा का होगा, यानी जो पेपर वन पेपर टू होगा तीन तीन घंटा का होगा। दो पाले में आपका यहाँ पर एग्जाम होगा, टोटल छः घंटे का आपका यहाँ पर एग्जाम होगा। सबसे पहले तो पेपर वन आप देख सकते हो जिसमें सामान्य ज्ञान एंड हिंदी भाषा से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस होंगे, सौ क्वेश्चंस इसका आपके सौ मार्क्स के होंगे। इसी के अकॉर्डिंग आपको जिस विषय में आप यहाँ पर नियुक्ति के लिए फॉर्म को फिलअप कर रहे हो उस क्वेश्चन से रिलेटेड, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको तीन सौ मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। सबसे पहले जो आपको बता दूं पेपर वन के बारे में टोटल हंड्रेड प्रश्न होंगे, पचास प्रश्न आपके सामान्य ज्ञान से और पचास प्रश्न आपके हिंदी भाषा से रिलेटेड होंगे और एक क्वेश्चन के आपको एक मार्क्स दिए जाएंगे। और पेपर टू होगा ना, जो पेपर टू में आपके डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, यानी एक क्वेश्चन के आपको दो मार्क्स दिए जाएंगे। इसी के साथ आपको ध्यान रखना है जो आपका यहाँ पर एग्जाम होगा पेपर वन का वो आपका केवल क्वालिफाइंग नेचर का होगा। सिंपली उसमें आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाना है, तभी आपका जा करके पेपर टू का एग्जाम, पेपर टू आपका चेक होगा, अदरवाइज आपका यहाँ पर पेपर टू चेक नहीं किया जाएगा। तो पेपर वन आपका क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम होगा, उसका जो भी मार्क्स आता है वो आपके मेरिट में ऐड नहीं होगा। पेपर टू का जो मार्क्स आएगा वही आपके मेरिट में ऐड किया जाएगा। इसी के साथ एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको बता दूं, पेपर वन और पेपर टू किसी में भी निगेटिव मार्क्स नहीं है। आपको कोई भी गलत क्वेश्चंस की गलत आंसर के आपको कोई भी मार्क्स डिडक्ट नहीं किए जाएंगे, उसके बारे में जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हो।
बात करते हैं जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करते हो, जैसे कि भौतिक विषय, भौतिक शास्त्र के लिए अप्लाई करते हो तो भौतिक विषय से रिलेटेड आपके प्रश्न पत्र टू में डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। रसायन शास्त्र विषय में अप्लाई करते हो तो उसके रिगार्डिंग आपको पेपर टू में डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। इसी के साथ यदि आप जीव विज्ञान के लिए अप्लाई करते हो तो जीव विज्ञान में आप देख सकते हो पचहत्तर क्वेश्चन आपके वनस्पति शास्त्र से होंगे तथा पचहत्तर प्रश्न जो है आपके जंतु शास्त्र से रिलेटेड होंगे, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। बाकी आप देख सकते हो मुख्य परीक्षा का जो पाठ्यक्रम होगा, जो आपका सिलेबस होगा, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी आपको इस Notification में देखने को मिल जाएगी। आप इस सिलेबस के अकॉर्डिंग यदि आप अपने एग्जाम की तैयारी करते हो तो आपका यहाँ पर सिलेक्शन पक्का है, जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। बाकी अदर जो आपका कैटेगरी वाइज आपको जो पेपर मिलते हैं, आपके कास्ट सर्टिफिकेट, रेसिडेंट सर्टिफिकेट के जो फॉर्मेट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप चेकआउट करना चाहते हो तो चेकआउट कर सकते हो। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड कर दी है कि कौन-कौन से कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा, झारखंड छोड़ करके ऑल ओवर इंडिया की अब वैकेंसी हो चुकी है। यदि आप झारखंड के अलावा अदर किसी स्टेट से बिलोंग करते हो और आप इस फॉर्म को फिलअप करना चाहते हो तो फिलअप कर सकते हो। आपको यहाँ पर जनरल से इस फॉर्म को फिलअप करना होगा। सो दोस्तों, I hope इस वीडियो की मदद से आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा तो मैं आपको इस Topic पर कैसे आप इस रिक्वायरमेंट के लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हो, इस Topic पर भी वीडियो प्रोवाइड करूंगा। सो तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।